हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम आपको यह बताने वालों कि कैसे आप अपने Vivo V25 Android मॉयल फोन में आप जो स्वाइप लोग रिमूव कैसे कर सकते हैं अपने वाइल फोन से ठीक है और इस स्वाइप लोग रिमूव होने के बाद आपके वाइल फोन के सैटिंग कैस स्क्रीन लोग पर आपको इस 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 स्क्रीन लोग पर लिखा हुआ है स्वाइप करंट स्क्रीन के बाद आपके mobile phone की setting कैसे काम करेगी यह मैं आपको बता देता हूं देगे दोस्तों जब भी आप अपने mobile phone की screen को off करेंगे इस तरीके से फिर इसके बाद जब इस screen को on करेंगे तो आपके mobile phone में जो आपने last page जो आखरी page जो छोड़ा होगा ना वो आपका direct सामने open हो तो इस swipe lock remove करने को बाद आपके phone की setting ऐसे काम करेगी अब मैं आपको इस setting को जोड़ने का एक shortcut तरीका बता देता हूं आपके phone में इसके लिए आपको mobile phone का setting page फिर से open करना है starting से setting page में आपको सबसे ओपर यह option मिलेगा search icon का इसे आपको search icon पर select करना है और यहां पर आपको search करना है screen lock इस screen lock आपको अपको टाइप करना है तो आपको नीचे की साइड स्क्रीन लोक का option शोग जाएगा यहां पर आपको ध्यान रखना है कि जबंँ आपसे उपर search बार में setting का name आप टाइप करेंगे तो यहां पर आपको spelling mistake नहीं करना है अगर आप यहाँ पर सर्च बार में spelling mistake करेंगे तो आपको नीचे की side इस तरीके से option दिखाई नहीं देगा इस बात का भी आपको ध्यान रखना है तो चलिए वीडियो को आगे continue करते हैं आपको screen lock का यह वाला option select करना है जिसके नीचे setting security लिखा होगा इससे क्या होगा आपका mobile phone आपको directly setting में लेकर आजागा और इस setting को highlight करेगा तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया इस setting को ढूंडने का आपके mobile phone में